डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोग अभी तक ये जानते आए हैं कि अगर हमें किसी भी परीक्षा में First Division पास होना है, अर्थात First Division मार्क्स के साथ हमें पास होना है, तो उसके लिए हमें 60% मार्क्स की आवश्यकता होती है। मीन्स किसी भी परीक्षा में हम अगर 60% और मोर देन 60% ऑब्टेन करते हैं तो उस सिचुएशन में कहा जाता है कि हम First Division मार्क्स से पास हो गए। लेकिन dear students, UP polytechnic diploma में ऐसा नहीं है। ये सभी लोग इस चीज़ को ध्यान रख लीजिए, नहीं तो स्टूडेंट्स बाद में पछताते हैं और उनको लगता है कि मुझे तो पता ही नहीं था। तो यूपी पॉलिटेक्निक Diploma में अगर आप First Division मार्क्स ऑब्टेन करना चाहते हैं तो आपको 66% और मोर देन मोर देन 66%, मतलब आपका मिनिमम 66% हो या इससे अधिक हो तभी आप First Division पास माने जाएंगे, अन्यथा की दशा में आपका सेकेंड डिवीजन आ जाएगा। इस चीज को विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि यूपी पॉलिटेक्निक Diploma में First Division पास होने के लिए मिनिमम 66% मार्क्स मिलना चाहिए। 66% मार्क्स अगर आपका कम है तो आप First Division नहीं माने जाएंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि आपका डिप्लोमा विद Honours हो जाए तो उसके लिए आपको 80% मार्क्स और मोर देन 80% मार्क्स आपको क्या करना होगा, ऑब्टेन करना होगा। इस चीज को अभी से ध्यान दे लीजिए, कई सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता होता है और बाद में उन्हें पछताना पड़ता है। I hope आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोग अभी से ही मेहनत करेंगे, फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है, फाइनल ईयर में है, मेहनत करिए जिससे आपका किसी भी हाल में सेकेंड डिवीजन तो ना आए, मिनिमम 60% तो बन ही जाए। और अगर 80% आपका बन जाता है, मीन्स आप Diploma In Honours हो जाते हैं, तो उसका अपना एक अलग ही बेनिफिट होता है। अगर आपको नहीं पता है कि Diploma In Honours के क्या बेनिफिट है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, वीडियो के माध्यम से आपको हम डिटेल में बता देंगे। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में प्यारा सा कमेंट करिएगा, चैनल पर नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करिएगा। बाकी मिलते हैं इस वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।